अब दुख दूर भगेगा, होगी खुशियों की छाया। ना बचेगा संकट बाकी, होगी खुशहाल ये काया। कोई कष्ट नहीं अब बाकी होगा, मेरा जीवन अब संवरेगा। दिन मेरे भी सुधरेंगे जब गुरुजी का आशीर्वाद मिलेगा। पूज्य गुरुजी एक ही आशा, करना बेड़ा पार हमारा, हम पर भी कृपा करना, खुश हो संसार हमारा। जय गुरुदेव।
भाग्य दर्पण, उम्मीद की एक किरण।
जय श्री राम। मैं डॉक्टर अंकित त्यागी, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lal Kitab and vaastu consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। सूर्य का मेष राशि में गोचर और उसका सभी राशियों पर प्रभाव। सूर्य का मेष राशि में जो गोचर होगा वो 14 अप्रैल बुधवार को दोपहर दो बजकर तेईस मिनट पर होगा, जब सूर्यदेव अपने परम मित्र मंगल के स्वामित्व वाली मेष राशि में प्रवेश करेंगे। सूर्य के द्वारा व्यक्ति को जीवन में ऊर्जा और बल की प्राप्ति होती है और हिंदू कैलेंडर के अनुसार बहुत ही शुभ दिन माना जाता है, क्योंकि इसी दिन को हम बैसाखी का त्योहार भी मनाते हैं, इसी दिन को हम बैसाखी के त्योहार के रूप में भी जानते हैं, जिस दिन पूरे देश में बड़े उल्लास और जोश के साथ मनाया जाता है इस त्योहार को। आज शायद आप लोगों ने जाना कि क्यों मनाया जाता है। जब सूर्य मेष राशि में गोचर करते हैं तब यह प्रभाव, तब यह त्योहार मनाया जाता है। कुंडली में जो सूर्य पिता, सरकार और जीवन शक्ति का प्रतिनिधित्व करते हैं, वो इस गोचर के दौरान अपनी राशि या अपनी शक्तिशाली स्थिति में होंगे। बात करते हैं कि सूर्य के इस गोचर का सभी बारह राशियों पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, उनका जीवन किस तरफ जाने वाला है। शुरुआत करते हैं राशि चक्र की पहली राशि यानी मेष राशि से। मेष राशि के जातकों के लिए सूर्य उनके पंचम भाव को नियंत्रित करते हैं और अपने पहले घर से होकर उच्च अवस्था में गोचर करेंगे। यह इस बात की तरफ इशारा करता है कि मेष राशि के जातकों के लिए यह गोचर एक बेहद ही शुभ समय साबित होने वाला है। इस दौरान आप दोनों के रिश्ते को एक नया आयाम देने में भी मदद मिलेगी और इसके साथ ही इस समय अवधि में आपसे जो संबंधित क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों से अपार सफलता मिलने की पूरी पूरी उम्मीद मुझे नजर आती है। क्या उपाय करना है मेष राशि वाले लोगों के लिए? रोजाना सूर्योदय के समय गायत्री मंत्र का जाप करें, लाभकारी होगा, कल्याणकारी होगा। बात करेंगे दूसरी राशि यानी वृषभ राशि की। सूर्य जिनको आकाशीय ग्रहों का राजा माना गया है और वृषभ राशि के जातकों के लिए चौथे घर को नियंत्रित करते हैं सूर्य, और इस गोचर के दौरान अपने बारहवें घर के माध्यम से उच्च स्थान पर स्थानांतरित हो रहे हैं।
यह इस बात की तरफ इशारा करता है कि इस गोचर के दौरान विदेश में बसने के इच्छुक जो लोग हैं उनके लिए लाभ और शुभ समाचार मिलने की संभावना है। व्यवसाय से संबंधित यात्रा करने के लिए यह समय बेहद ही उचित माना जा रहा है। यदि इस अवधि के दौरान आप कोई खरीदारी करते हैं तो सावधान रहें। हालांकि यह अवधि आपकी मां के लिए बहुत शुभकारी होने वाली है और पिता को उनसे संबंधित क्षेत्रों या व्यवसाय से अच्छी वृद्धि होने की संभावना है, अच्छा लाभ होने की संभावना है। स्वास्थ्य के प्रति इस गोचर के दौरान कोई भी लापरवाही न बरतें। क्या उपाय करना है वृषभ राशि वाले जातकों को? रविवार के दिन तांबे का दान करें। तांबे के किसी बर्तन का दान किसी गरीब व्यक्ति को कर सकते हैं तो कल्याणकारी होगा। मिथुन राशि, सूर्य जो कि जीवन शक्ति और प्राण शक्ति का अग्रदूत माना गया है जिन्हें, वो मिथुन राशि में मिथुन राशि के तहत पैदा होने वाले जातकों के लिए उनके एकादश भाव से गोचर करेंगे। ग्यारहवें घर या एकादश भाव को लाभ का घर कहा जाता है, प्रॉफिट का घर कहा जाता है, गेन का घर कहा जाता है, क्योंकि ये सभी प्रकार के वित्तीय लाभ, फाइनेंशियल लाभ का प्रतिनिधित्व करता है यह घर। और जैसा कि एकादश भाव के रूप में पेशेवर विकास का प्रतिनिधित्व करता है, वो इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि इस दौरान मिथुन राशि के पेशेवर क्षेत्र में यानी व्यवसाय में ऐसे जातकों को वृद्धि होने की प्रबल संभावनाएं हैं। इसके अलावा मिथुन राशि के वो जातक जो बिजनेस से जुड़े हुए हैं, उन्हें भी इस गोचर के दौरान काफी लाभ मिलने की संभावना है। हालांकि जैसा कि सूर्य सीधे पंचम भाव को दर्शा रहा है, जो आपको इस अवधि के दौरान थोड़ा जिद्दी और कठोर बना सकता है। क्या उपाय करना है मिथुन राशि वाले जातकों को? रविवार के दिन गाय को गुड़ खिलाएं, आपके लिए बहुत अच्छा होगा। राशि चक्र की चौथी राशि यानी कर्क राशि की बात करेंगे। कर्क राशि के जातकों के लिए सूर्य का यह गोचर उनके दसवें घर में होगा, जहां सूर्य अपनी दिग्बल स्थिति या दिशात्मक शक्ति में होंगे। और इस स्थिति में मौजूद सूर्य कर्क राशि के जातकों के लिए नई उपलब्धियां और विकास की संभावनाएं लेकर के आने वाले हैं। सूर्य जो परिवार के दूसरे घर को नियंत्रित करता है और इस गोचर के दौरान दशम भाव में अपनी उच्च स्थिति में होंगे। और जो जातक पारिवारिक व्यवसाय से जुड़े हैं, जो अपना पारिवारिक बिजनेस कर रहे हैं, उन्हें इस समय के दौरान काफी लाभ होने की उम्मीद है। इसके अलावा इस गोचर के दौरान आपको आपकी पैतृक संपत्ति और भूमि से लाभ मिलने की प्रबल संभावनाएं हैं। क्या उपाय करना है कर्क राशि वाले जातकों को? रविवार को सोने या तांबे में गढ़ी हुई अपनी दाहिनी हाथ की अनामिका में अच्छी गुणवत्ता वाला एक रूबी आप धारण करें तो बेहतर होगा। हालांकि रूबी पहनने से पहले किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर को, अच्छे ज्योतिष को अपनी कुंडली अवश्य दिखा लें।
राशि चक्र की अगली राशि यानी सिंह राशि की मैं बात करूंगा। सूर्य जो कि सिंह राशि के शासक हैं और इस गोचर के दौरान भाग्य और किस्मत के अपने नवम भाव में अपनी उच्च स्थिति में होंगे। इससे सिंह राशि वाले जातकों के लिए शुभ फल मिलने की संभावना बन रही है। व्यावसायिक रूप से, बिजनेस के रूप से बात करूं, नई परियोजनाओं या योजनाओं और नीतियों को शुरू करने के लिए समय बहुत शुभ हो सकता है, क्योंकि इस दौरान आपको अपने भाग्य और किस्मत का पूरा साथ मिलेगा। कार्य क्षेत्र पर आपका जो कार्य है उसका प्रवाह सुचारू रूप से बना रहेगा, स्थिर रहेगा। सरकारी क्षेत्रों में जो लोग काम कर रहे हैं इस गोचर के दौरान उन्हें भी अच्छे स्थान की, सर्वोच्च स्थान की या अनुकूल स्थानों पर जो वो चाहते हैं वहां पर प्रमोशन के चांसेस बन सकते हैं। लोग आपसे सलाह मशवरा लेने भी आपके पास आएंगे। रोजाना सूर्योदय के समय सूर्य नमस्कार करें, बेहतर होगा आपके लिए। राशि चक्र की अगली राशि यानी कन्या राशि की बात करेंगे। सूर्य जो आपके बारहवें भाव का नियंत्रण करता है, बारहवां भाव जिसे व्यय का भाव, खर्चे का भाव, मोक्ष का भाव माना गया है, वो आपके आठवें घर में अपनी उच्च स्थिति में गोचर कर जाएगा। कन्या राशि के जातकों के लिए यह गोचर औसत परिणाम लेकर आने वाला साबित होगा। सबसे महत्वपूर्ण बात, इस गोचर के दौरान आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की सलाह दी जाती है, क्योंकि इस दौरान आपको पेट, नजर या सरदर्द या तेज बुखार जैसी कोई समस्या परेशान कर सकती है। स्पेशली इस कोविड, कोविड की ड्यूरेशन में, कोरोना की ड्यूरेशन में कन्या राशि वाले जातक सावधान रहें तो बेहतर होगा। जैसा कि आठवां घर चिंता और अनिश्चितता को भी दर्शाता है, ऐसे में इस गोचर अवधि के दौरान आप भावात्मक रूप से थोड़े कमजोर, घबराए हुए या उदास महसूस कर सकते हैं, लेकिन आप अपना संयम बनाए रखें। सूर्य होरा के दौरान ये उपाय आपको करना है। सूर्य होरा के दौरान रोजाना सूर्य मंत्र का जाप करें, ध्यान करें, भगवान सूर्य को अर्घ्य देना शुरू करें तो आपके लिए बेहतर होगा। राशि चक्र की अगली राशि यानी तुला राशि की बात करेंगे। सूर्य जो कि तुला राशि के जातकों के ग्यारहवें घर को नियंत्रित करते हैं, जिसे लाभ भाव के रूप में जाना जाता है, वो अपने उच्च स्थान पर सातवें घर से होकर गोचर कर रहे हैं और यह इस बात का संकेत है कि यह गोचर तुला राशि वाले जातकों के लिए शुभ फल और परिणाम लेकर के आएगा ही आएगा। तुला राशि के जो जातक इस समय अपनी मौजूदा आय से हटकर आय के नए स्रोत खोज रहे हैं, नई तलाश में हैं, कहीं से कोई इनकम दोबारा से नई शुरू हो जाए, यह गोचर उन्हें शुभ परिणाम देने वाला है। इस गोचर के दौरान आपको कई नए अवसर मिलने की संभावना है। इस गोचर के दौरान तुला जातकों को बहुत अधिक मौद्रिक और राजकोषीय लाभ होंगे।
किसी भी जरूरी या महत्वपूर्ण काम के लिए घर से निकलने से पहले पिता या किसी किसी भी पिता तुल्य इंसान या पिता के समान उम्र वाले इंसान का आशीर्वाद लेकर निकलें तो जीवन में सब मंगल होगा। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए उनके छठे भाव में होने जा रहा सूर्य का यह गोचर बहुत शुभ और लाभकारी होने वाला है और इस गोचर के दौरान उन्हें महान परिणाम और उपलब्धियां हासिल करने में बहुत मदद मिलेगी। इस समय अवधि में आप अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखें। हालांकि आप रखेंगे लेकिन फिर भी बहुत ध्यान रखने की आवश्यकता आपको होगी, क्योंकि कहीं ना कहीं सेहत में थोड़ा सा उतार चढ़ाव दिख रहा है। जरूरत पड़े तो एक्सरसाइज, अपनी दिनचर्या, अपने आहार का भी ध्यान रखें, उसका सहारा भी ले सकते हैं। खाने पीने की अपनी शैली आप सुधारें तो बेहतर होगा। अपनी दिनचर्या में योग और ध्यान को शामिल कर सकते हैं। उसके अलावा कुछ वृश्चिक जातकों को लंबी चली आ रही कोई स्वास्थ्य संबंधी परेशानी से भी छुटकारा मिलने का योग बन रहा है वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए। कुल मिलाकर वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए यह गोचर औसत रहने वाला है। स्वास्थ्य का ध्यान रखें, बाकी चीजों में मददगार साबित होगा। उपाय क्या करना है वृश्चिक राशि वाले जातकों को? गोचर के दौरान रोजाना आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करें, आपके लिए बहुत लाभकारी होगा। राशि चक्र की अगली राशि यानी धनु राशि की बात करेंगे। सूर्य का यह गोचर धनु राशि के जातकों के पांचवें घर के माध्यम से होगा, जिसे शिक्षा, संतान, वृद्धि, प्रेम या रोमांस का प्रतिनिधित्व माना जाता है इस घर को। इसलिए यह गोचर धनु राशि के जातकों के लिए लाभ और शुभ परिणाम लेकर आने वाला साबित होगा। सूर्य के अपने इस गोचर के दौरान आपके पांचवें घर में स्थित होना इस बात की तरफ भी इशारा करता है कि इस दौरान विशेष रूप से विदेश या बाहर कहीं उच्च शिक्षा की जो तलाश कर रहे हैं जो छात्र छात्राएं, उनके लिए यह समय बेहद शुभकारी होगा। स्वास्थ्य के लिए भी यह समय अनुकूल रहने वाला है धनु राशि वाले जातकों के लिए। क्या उपाय करें? रविवार का व्रत करने से आपको शुभ फल मिलेंगे, आपके जो रुके हुए कार्य हैं वो चलना शुरू हो जाएंगे। मकर राशि, राजसी ग्रह माने जाने वाला सूर्य अपने वर्तमान चक्र के दौरान चतुर्थ भाव, जिसे माता, सुख और संपत्ति का प्रतिनिधित्व माना गया है, चौथे भाव को, उसके माध्यम से अपनी उच्च राशि मेष में चले जाएंगे। और सूर्य का यह गोचर मकर जातकों के लिए दिलचस्प परिणाम प्रदान कर सकता है।
आपकी मां का स्वास्थ्य इस समय में आपकी चिंता की वजह और कारण बन सकता है, इसलिए गोचर की समय अवधि में अगर आप उनके साथ ज्यादा से ज्यादा समय बिताएं, आप में से कुछ को इस गोचर के दौरान अपनी पैतृक संपत्ति भी मिलेगी और जितना समय आप उनके साथ बिताएंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा। लेकिन खर्चे बढ़ने वाले हैं मकर राशि वालों के, यह ध्यान रखना है। क्या उपाय करना है? रोजाना सुबह के समय प्राणायाम करें, एक्सरसाइज करें या मेडिटेशन करें, आपके लिए लाभकारी होगा। कुंभ राशि, अपने वर्तमान चक्र के दौरान अपने तीसरे घर में सूर्य की उच्च स्थिति इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि सूर्य का यह गोचर कुंभ राशि के जातकों के लिए नई उपलब्धियां और सफलता लेकर के आने वाला है। इस गोचर की अवधि के दौरान आपका कौशल अतिशयोक्तिपूर्ण होगा और साथ ही आप अपने वरिष्ठों के सामने, अपने से बड़ों के सामने अपनी प्रतिभा को शानदार ढंग से रख पाएंगे, शानदार ढंग से शो कर पाएंगे। इससे आपको अपने कार्यक्षेत्र पर अपने सीनियर से प्रशंसा और सराहना भी मिलेगी, जिससे आप ज्यादा जीत आपको मिल सकती है, काम में प्रसन्नता होगी, खुशी हासिल करने में कामयाब होंगे। इस समय आपके भाषण देने की क्षमता भी अत्यधिक प्रभावशाली रहने वाली है, जो निश्चित तौर पर आपके पक्ष में काम करेगी। क्या उपाय करना है कुंभ राशि वालों को? जरूरतमंद लोगों को आवश्यक वस्तुओं का दान करें, आपके लिए लाभकारी रहेगा। खाने का दान भी कर सकते हैं भूखे लोगों को। राशि चक्र की अंतिम राशि यानी मीन राशि, बारहवीं राशि की बात करेंगे। सूर्य का यह गोचर मीन राशि के जातकों के दूसरे घर में होने जा रहा है, जहां सूर्य अपनी उच्च स्थिति में होंगे। ऐसे में यह गोचर उनके लिए औसत या मिक्स परिणाम लेकर के आने वाला साबित होगा। सूर्य मीन राशि के जातकों के लिए छठे भाव को नियंत्रित करता है और इस दौरान उनके दूसरे घर में मौजूद होगा, जो कि दर्शाता है कि अदालत के मामलों या कानूनी कार्रवाई के माध्यम से आपको धन या कुछ अन्य लाभ मिलने की कुछ संभावना है। अपने व्यवसाय का विस्तार करने के लिए ऋण की तलाश अगर आप कर रहे हैं, कर्ज लेना के साथ सोच रहे हैं, तो व्यवसायिक लोगों को, जो बिजनेसमैन लोग हैं, उनको इस अवधि के दौरान कुछ पॉजिटिव न्यूज मिल सकती है, सकारात्मक समाचार मिल सकते हैं। क्या उपाय करना है मीन राशि वाले जातकों को? सूर्योदय के समय रोजाना राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें, क्योंकि सूर्य भगवान विष्णु के इस अवतार से कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं। तो यह थी बात सूर्य के गोचर की। क्या प्रभाव आपकी राशियों पर पड़ने वाला है, क्या उपाय आपको करने हैं, क्या सावधानी आपको बरतनी है सूर्य के इस गोचर के दौरान। मेष से लेकर मीन तक सभी बारह राशियों की हमने बात की और ये जो फल राशिफल हमने इस गोचर के दौरान बताए वो चंद्र राशि पर आधारित है।
अगर आपको हमारी ये वीडियोस अच्छी लगती हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबा लें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।